Hello everyone, welcome back to our channel StudyIQ Judiciary. This is me Arjita. And आज के इस पर्टिकुलर सेशन में जल्दी से इंपॉर्टेंट Constitution के जो amendments हैं वो हम डिस्कस करने वाले हैं। तो देखिए Constitution के amendments बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं। लेटेस्ट एग्जाम्पल अगर हम लें तो बिहार Judiciary का हम ले सकते हैं, जहां पे आपसे नाइन्टी फर्स्ट Amendment के बारे में पूछा गया था कि भाई कौन से amendment से जो है 15% की लिमिट आपकी तय की गई थी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की, ठीक है। तो ऐसे ही जितने आपके इंपॉर्टेंट amendments हैं वो सब कुछ आज के सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं। सेशन स्टार्ट करने के पहले अगर आपने अभी तक मेरे साथ टेलीग्राम या इंस्टाग्राम पर कनेक्ट नहीं किया है तो जल्दी से कनेक्ट कर लीजिए, ताकि आपके जो भी डाउट्स हैं, जो भी क्वेश्चंस हैं, जो भी क्वेरीज हैं, वो आप सब कुछ मुझसे यहाँ पे पूछ सकें। प्लस जो भी अपकमिंग सेशंस हैं उनकी इंफॉर्मेशन भी आपको यहाँ पे टेलीग्राम चैनल के थ्रू मिलती रहेगी। तो अगर अभी तक आपने अटेंड नहीं किया है तो जल्दी से अटेंड कर लो, सॉरी ज्वाइन कर लो। And guys one important announcement कि कल से StudyIQ Judiciary का जो लाइव बैच है वो स्टार्ट हो चुका है, जिसमें आपको प्रीलिम्स की, मेंस की, इंटरव्यू की तीनों स्टेजेस की प्रिपरेशन करवाई जा रही है इन दी प्राइस ऑफ 24,999। तो वेबसाइट कहाँ पे है, किस तरीके से एनरोल करना है, ये सब कुछ मैं एक बार आपको सेशन के एंड में बता दूंगी। बट गाइस ध्यान रखिएगा कि लाइव बैच के जो एडमिशन है वो आपके 20 जून को एंड हो रहे हैं, ठीक है। प्लस ज्यादा सीट्स भी आपकी नहीं बची हुई हैं, तो इफ पॉसिबल जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी आप यहाँ पे क्या कर लीजिए, इनरोल कर लीजिए। कल वैसे भी पहली क्लास आपकी हो चुकी है, आज दूसरी क्लास आपकी होने वाली है 4 बजे से, ठीक है। तो एआरजे कोड यूज करके आप यहाँ पे इनरोल कर सकते हैं। प्रोसीजर क्या है वो मैं एक बार आपको सेशन के एंड में बता दूंगी, ठीक है। अब देखिए amendment डिस्कस करने के पहले amendment डिस्कस करने के पहले कुछ इंपॉर्टेंट बातें हम यहाँ पे की पॉइंट्स देख लेते हैं। जैसे कि Constitution हमारा अडॉप्ट कब हुआ था, 26 नवंबर 1949 को Constitution आपका अडॉप्ट किया गया था। Constitution इफेक्ट में कब आया है, 26 जनवरी 1950 को Constitution इफेक्ट में आपका आया था। प्रियम्बल के बारे में अगर हम बात करते हैं तो प्रियम्बल आपका 22 जनवरी 1947 को पास किया गया था। नेशनल फ्लैग 22 जुलाई 1947 को आपका अडॉप्ट किया गया था। नेशनल सॉन्ग वंदे मातरम 24 जनवरी 1950 को अडॉप्ट किया गया है और नेशनल एंथम जो है हमारा जन गण मन, ये भी आपका 24 जनवरी 1950 को अडॉप्ट किया गया था, ठीक है। अब चलो बात करते हैं amendments के बारे में। Amendment पे आने के पहले amendment का प्रोसीजर यहाँ पे ध्यान रखना कि amendment का जो प्रोसीजर है वो आपको कहाँ दिया हुआ है, आर्टिकल 368 में दिया हुआ है, जो कि Constitution के पार्ट 20 में आता है। ये जो पूरा amendment का प्रोसीजर है ये हमने कहां से बोरो किया है, कहां से डिराइव किया है, साउथ अफ्रीका से बोरो किया है।
और Constitution में जो आपका amendment का प्रोसीजर है वो हमको ये बताता है कि आप चाहे सिंपल मेजॉरिटी से करो या फिर आप स्पेशल मेजॉरिटी से करो, दोनों ही मेजॉरिटी से आपका क्या हो सकता है, Constitutional Amendment आपका पास किया जा सकता है। Constitutional Amendment लाने के लिए बिल कहां पे इंट्रोड्यूस करना होता है, तो लोकसभा में भी इंट्रोड्यूस हो सकता है, राज्यसभा में भी इंट्रोड्यूस हो सकता है। ठीक है, अब चलो आते हैं सबसे पहले amendment के ऊपर। तो सबसे पहले amendment से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका ये पूछा जाता है that is कि सबसे पहला जो रिजर्वेशन किया गया था Constitution में वो कौन से amendment से हुआ था। तो ये ध्यान रखना कि आर्टिकल 15 में जो क्लॉज 4 है आपका, ठीक है, जो रिजर्वेशन के बारे में बात करता है socially and economically backward class से, ये आपका फर्स्ट amendment 1951 से हुआ था। चंपकम दोराईराजन का जो केस है आपका, ठीक है, चंपकम दोराईराजन का जो केस है उस केस की वजह से ये आपका सबसे पहला amendment आपका लाया गया था, पहली बात। दूसरी बात, जो नाइन्थ स्केड्यूल हम पढ़ते हैं, ठीक है, नाइन्थ स्केड्यूल भी आपका इसी amendment से इंट्रोड्यूस किया गया था। अब नाइन्थ स्केड्यूल है क्या, तो भाई नाइन्थ स्केड्यूल में आपके कुछ ऐसे लॉज डाले गए थे जिसपे यह बोला गया था कि इन पे जुडिशियल रिव्यू नहीं किया जा सकता है, यानी नाइन्थ स्केड्यूल में जो आपके लॉज हैं उनको हम सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट कहीं पे भी क्या नहीं कर सकते, चैलेंज नहीं कर सकते। एक और चीज जो हम आर्टिकल 19 में freedom of speech and expression देखते हैं, उसमें जो आपके रेस्ट्रिक्शंस दिए गए हैं, ठीक है, जो रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस दिए गए हैं आर्टिकल 19 में, जैसे कि पब्लिक ऑर्डर हो गया, फ्रेंडली रिलेशंस हो गया विद फॉरेन स्टेट्स, एंड आपका इंसाइटमेंट टू एन ऑफेंस हो गया, ये सारी चीजें किससे ऐड हुई हैं, ये सब कुछ आपका फर्स्ट amendment से ऐड किया गया है। अगले amendment पे आ जाओ, that is the fifteenth amendment. Fifteenth amendment में इंपॉर्टेंट क्या है कि हाई कोर्ट के जजेस की जो रिटायरमेंट की एज है आपकी, वो यहाँ पे 60 साल की दी गई थी। इस रिटायरमेंट एज को बढ़ा के क्या कर दिया गया था, 62 इयर्स कर दिया गया था, बाय विच amendment, Constitution का फिफ्टींथ amendment. उसके बाद है twenty fourth amendment. Twenty fourth amendment देखो बहुत ज्यादा जरूरी है क्योंकि इस amendment के थ्रू, बेसिकली इस amendment के थ्रू जो आपका गोलकनाथ का केस है, आपको ध्यान होगा तीन केस हैं आपके, जैसे कि सज्जन सिंह का केस हो गया, शंकरी प्रसाद का केस हो गया, इन दोनों केसेस में Constitution में क्या बोला गया था, सुप्रीम कोर्ट ने बोला था कि पार्लियामेंट के पास अनलिमिटेड पावर्स हैं, यानी अगर सरकार amendment करती भी है और उससे fundamental rights का वायलेशन होता है वहां पे, तो वो भी अलाउ किया जाएगा। ये किसमें बोला था, सज्जन सिंह और शंकरी प्रसाद में बोला था। लेकिन इन दोनों केसेस को पलट के रखने वाला कौन सा था, आपका गोलकनाथ का केस था, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने सबसे पहली बार सरकार का साइड ना लेते हुए ये बोला था कि भाई fundamental rights को चेंज नहीं किया जा सकता, यानी पार्लियामेंट के पास जो amendment की पावर्स हैं वो अनलिमिटेड यहां पे नहीं है। अब गोलकनाथ केस आने के बाद बेसिकली सरकार जो है वो दुखी हो गई कि यहां पे तो हमारी पावर्स को छीन लिया गया। तो गोलकनाथ केस के जो जजमेंट था, जो रूलिंग था, उसको नैरो डाउन करने के लिए, उसको नीचे करने के लिए यहां पे क्या किया गया, पार्लियामेंट जो है आपकी ट्वेंटी फोर्थ Amendment लेके आई थी, जहां पे इन्होंने बोला कि भाई पार्लियामेंट के पास जो है वो सुप्रीम पावर्स हैं, यानी fundamental rights को किसी भी चीज को पार्लियामेंट क्या कर सकता है, अमेंड कर सकता है आर्टिकल 13 और आर्टिकल 368 की मदद से। वो ध्यान करो, वो जो लाइन हम पढ़ते हैं that is कि जो आर्टिकल 13 में आपकी लॉ की डेफिनेशन दी गई है उसमें बोला गया था कि amendment जो किया जाता है आर्टिकल 368 में वो लॉ कंसिडर नहीं किया जाएगा आर्टिकल 13 के पर्पज से। ये सब कुछ किसमें हुआ था, ट्वेंटी फोर्थ Amendment 1971 में हुआ था। उसके बाद आया आपका thirty first Amendment 1973। Thirty first Amendment में क्या इंपॉर्टेंट चीज हुई थी, जो लोकसभा की आपकी सीट्स हैं इनको बढ़ाया गया था, 525 से 545 कर दी गई थी आपकी लोकसभा की seats through the thirty first Amendment. इसके बाद है thirty ninth Amendment. Thirty ninth Amendment basically आपने सुना भी होगा, जो फेमस केस है हमारा India का, one of the landmark case माना जाता है, इंदिरा गांधी वर्सेस राज नरेन का केस, जहां पे राज नरेन ने इंदिरा गांधी के ऊपर ये आरोप लगाया था कि इन्होंने इलेक्शन प्रैक्टिसेस में क्या की हैं, गलत जो चीजें हैं वो इस्तेमाल की हैं यहाँ पे इलेक्शन जीत, जीतने के लिए। तो इलाहाबाद हाईकोर्ट ने वहां पे बेसिकली क्या जजमेंट पास किया था, इंदिरा गांधी को जो है छह साल के लिए डिस्क्वालीफाई कर दिया गया था इलेक्शन के दौरान मैल प्रैक्टिसेस यूज करने के लिए। तो इलाहाबाद हाईकोर्ट का ये जो जजमेंट पास किया गया था इसका इफेक्ट नैरो डाउन करने के लिए थर्टी नाइन्थ Amendment इंदिरा गांधी जी लेके आई थी, ये बोलते हुए कि president, vice president, prime minister और स्पीकर, इनके इलेक्शन प्रोसेस को यहां पे सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट में जज नहीं किया जा सकता, यानी इनका जो इलेक्शन प्रोसेस है इसको किसी भी कोर्ट ऑफ लॉ में India में जो है वो क्वेश्चन नहीं किया जाएगा। ठीक है, तो that is what is thirty ninth Amendment. Indira Gandhi का जो इलेक्शन वाला केस था उसके बाद ये amendment आपका पास किया गया था। नेक्स्ट is forty second Amendment, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मेजर क्वेश्चंस जो आपके बनते हैं वो फोर्टी सेकेंड या फोर्टी फोर्थ Amendment से ही बनते हैं। अब फोर्टी सेकेंड से एक, एक क्वेश्चन तो आपका यही बन जाता है कि भाई किस Constitution, किस amendment को हम मिनी Constitution बोलते हैं, तो that is the forty second Amendment. उसके बाद ये जो तीन वर्ड्स हैं, तो पहले प्रियम्बल में ये तीन वर्ड्स आपके नहीं थे। प्रियम्बल में पहले क्या लिखा हुआ था, डेमोक्रेटिक वर्ड लिखा हुआ था, ठीक है, डेमोक्रेटिक के साथ आपका रिपब्लिक वर्ड आपका लिखा हुआ था, सोशलिस्ट, सेक्युलर, इंटेग्रिटी, ये सारे वर्ड्स आपके फोर्टी सेकेंड Amendment से ऐड किए गए हैं। इसके साथ साथ फंडामेंटल ड्यूटीज जो कि पार्ट फोर ए यानी कि डीपीएसपीस के बाद दी गई हैं, ये भी आपके किससे ऐड हुई थी, फोर्टी सेकेंड Amendment से ऐड हुई थी। एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल्स और ट्रिब्यूनल्स जो है जो कि पार्ट फोर्टीन ए में है आपके, ये भी किससे ऐड हुए थे, फोर्टी सेकेंड Amendment से ऐड हुए थे। तीन नई directive principles यानी कि equal justice and free legal aid जो कि आपका आर्टिकल थर्टी नाइन ए में दिया गया है, participation of workers in the management of industries and environment, forest और वाइल्ड लाइफ का प्रोटेक्शन, ये सब कुछ, ये तीन नए directive principles भी आपके फोर्टी सेकेंड Amendment से ऐड हुए थे। तो फोर्टी सेकेंड Amendment से इतने ज्यादा बेसिकली चेंजेस किए गए थे, इसकी वजह से इसको क्या बोला जाता है, मिनी Constitution आपका बोला जाता है। ठीक है, और ये सब कुछ, ये जो पूरा 42nd Amendment है ये किसके रिकमेंडेशन पे हुआ था? स्वर्ण सिंह कमेटी के रिकमेंडेशन पे हुआ था। तो ये भी एक क्वेश्चन आपका एग्जाम में कई बार बन जाता है कि फंडामेंटल ड्यूटीज जो पार्ट फोर ए में दी गई हैं ये किसके रिकमेंडेशन पे आई हैं, तो स्वर्ण सिंह कमेटी के रिकमेंडेशन पे आई हैं। उसके बाद आ जाओ forty fourth amendment. Forty fourth amendment में बेसिकली नेशनल इमरजेंसी को लेके एक इंपॉर्टेंट चीज चेंज की गई थी। तो देखो इंदिरा गांधी ने ना जो इमरजेंसी आपकी डिक्लेयर की थी आ, उस टाइम पे, वो इंटरनल डिस्टर्बेंस की वजह से डिक्लेयर की थी। तो वो जो इंटरनल डिस्टर्बेंस वर्ड है आपका, उसको यहाँ पे क्या कर दिया गया था, चेंज कर दिया गया था। यानी कि इंटरनल डिस्टर्बेंस को बदल के इन्होंने वहां पे क्या लिख दिया, आर्म्ड रिबेलियन लिख दिया। तो आर्म्ड रिबेलियन एक नया ग्राउंड आपका बना दिया गया किस चीज के लिए, इमरजेंसी डिक्लेयर करने के लिए अंडर आर्टिकल 352। एक और इसमें चीज आई थी कि प्रेसिडेंट को अगर नेशनल इमरजेंसी डिक्लेयर करनी है तो वो कब कर सकते हैं, कैबिनेट के रिकमेंडेशन पे ही कर सकते हैं। यानी प्रेसिडेंट ने अगर इमरजेंसी डिक्लेयर की उसके बाद उनको सरकार का भी अप्रूवल लेना यहां पे पड़ेगा। इसके साथ साथ राइट टू प्रॉपर्टी जो कि आपका एक फंडामेंटल राइट था कहां पे, आर्टिकल नाइनटीन वन एफ में, इसको as a fundamental right remove कर दिया गया था और एक लीगल राइट बना दिया गया, लीगल राइट बना दिया गया था कहां पे, आर्टिकल नंबर 300 ए में, ठीक है। इसके साथ साथ इस अमेंडमेंट में यह भी बोला गया था कि जब नेशनल इमरजेंसी डिक्लेयर की जाती है उस टाइम पे आपके सारे फंडामेंटल राइट सस्पेंड कर दिए जाएंगे एक्सेप्ट आर्टिकल नंबर 20 एंड 21, ठीक है। चलो अगले अमेंडमेंट पे आते हैं, that is fifty second amendment. ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि न्यूज में बहुत ज्यादा चल रहा है ये, ठीक है। Fifty seven, uh, fifty second amendment किस बारे में बात करता है, एंटी डिफेक्शन लॉ के बारे में बात करता है, ठीक है। डिस्क्वालिफिकेशन के बारे में आपको दिया गया है, जिसकी वजह से आपका एक नया स्केड्यूल यानी कि टेंथ स्केड्यूल क्या किया गया था, Constitution में ऐड किया गया था। उसके बाद है सिक्सटी फर्स्ट अमेंडमेंट जो कि राजीव गांधी जी लेके आए थे, क्योंकि India में जो वोटिंग एज हुआ करती थी, जो लीगल वोटिंग एज थी, दैट वाज 21 इयर्स। तो 21 इयर्स से रिड्यूस करके इसको 18 साल कर दिया गया था by sixty first amendment brought by Rajiv Gandhi, ठीक है। Next amendment is sixty fifth amendment. Sixty fifth amendment में बेसिकली जो आपका नेशनल कमीशन है, देखो अभी एक और अमेंडमेंट हम डिस्कस करेंगे जो कि आपका one of the recent amendments है, जिसमें ओबीसीज के लिए नेशनल कमीशन आपका बनाया गया था। लेकिन जो सिक्सटी फिफ्थ अमेंडमेंट है आपका, इससे पहले ही, ठीक है, नेशनल कमीशन फॉर एससीज और एसटीज आपका पहले ही यहाँ पे बन चुका था, ठीक है। तो सिक्सटी फिफ्थ अमेंडमेंट क्यों इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि इससे नेशनल कमीशन आपका क्रिएट किया गया था एससीज के लिए और एसटीज के लिए। ओबीसीज के लिए भी बनाया गया है, बट वो रिसेंटली बनाया है एक लेटेस्ट अमेंडमेंट से, ठीक है। उसके बाद कौन सा है, सिक्सटी नाइन्थ अमेंडमेंट है हमारा। ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि रिसेंटली अभी LG lieutenant governor versus Delhi CM का जो है जजमेंट आया है, केस आपका आया है। तो सिक्सटी नाइन्थ अमेंडमेंट जो है, इससे यूनियन टेरिटरी ऑफ दिल्ली को एक स्पेशल स्टेटस दिया गया था और उसको क्या बना दिया गया था, national capital territory of Delhi बना दिया गया था। तो सिक्सटी नाइन्थ अमेंडमेंट यहाँ पे आपको ध्यान रखना है। Next is seventy third amendment. Seventy third amendment से बेसिकली आपकी क्या आई है, पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस आई हैं। ये दो आगे पीछे के अमेंडमेंट्स हैं आपके, सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ।
जिससे आपका इलेवेंथ और ट्वेल्थ स्केड्यूल ऐड किया गया था। तो सेवेंटी थर्ड Amendment किससे डील करता है? पंचायती राज इंस्टीट्यूशन से डील करता है। पार्ट 11 आपका Constitution में ऐड किया गया था, which is talking about the panchayats and eleventh schedule. यहां से एक और क्वेश्चन आपका बन जाता है कि भारत का पहला राज्य कौन, कौन सा था जिसने पंचायती राज इंस्टीट्यूशन एस्टैब्लिश करवाया था? तो यहां पे ध्यान रखना, the answer is Rajasthan. Rajasthan is the first state जिसने यहां पे, अ, फर्स्ट टाइम पंचायती राज इंस्टीट्यूशन को एस्टैब्लिश किया था। सेवेंटी फोर्थ Amendment जो कि पार्ट 12 आपका बेसिकली ऐड करके गया था, ट्वेल्थ स्केड्यूल यानी कि द म्यूनिसिपैलिटीज, ठीक है। तो सेवेंटी फोर्थ Amendment से आपकी म्यूनिसिपैलिटीज ऐड की गई थी ट्वेल्थ स्केड्यूल के अंदर में। उसके बाद है seventy seventh Amendment. Seventy seventh Amendment देखो इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि इंदिरा साहनी जजमेंट के आने के बाद, इंदिरा साहनी जजमेंट में देखो दो चीजें आपकी बोली गई थी। पहली बात ये बोली गई थी कि 50% की, अ, सीलिंग लिमिट आपकी होगी रिजर्वेशन में, नंबर वन। नंबर टू ये बोला गया था कि रिजर्वेशन जो है वो प्रमोशन में नहीं दिया जाएगा। लेकिन इंदिरा साहनी के जजमेंट के आने के बाद ऐसे बहुत सारे जजमेंट आप, ऐसे बहुत सारे amendments आपके लाए गए, जैसे कि सेवेंटी सेवेंथ Amendment आपका हो गया, ठीक है, एटी फर्स्ट Amendment हो गया, जिसमें नए नए लॉज आपके बना दिए गए। यानी जो आर्टिकल सिक्सटीन फोर ए, सिक्सटीन फोर बी हम देखते हैं, आ, जो प्रमोशन एंड रिजर्वेशंस के बारे में बात करता है, कैरी फॉरवर्ड रूल के बारे में बात करता है, तो ये सारे amendments आपके इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। अशोक कुमार ठाकुर का केस हो गया, ठीक है, ये सारे इसी amendment से रिलेटेड हैं। तो सेवेंटी सेवेंथ Amendment से क्या हुआ था, seventy seventh Amendment basically Indira Sawhney judgment को रूल डाउन करने के लिए लाया गया था। इसमें बोला गया था कि प्रमोशन में भी रिजर्वेशन यहाँ पे दिया जाएगा एससीज और एसटीज को, ठीक है। तो जो सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया था इंदिरा साहनी का, उसके इफेक्ट को नलिफाई करने के लिए सेवेंटी सेवेंथ Amendment आपका लाया गया था। ये क्या हो गया, हाँ ठीक है। अगले अमेंड पे, amendment पे आते हैं, that is the eighty fourth Amendment. अब देखो ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, रीजन बीइंग कि अभी आपने देखा कि आपका नया पार्लियामेंट बनाया गया है, ठीक है, नए पार्लियामेंट को उन्होंने बहुत बढ़िया, ब-, बहुत बड़ा जो है वो यहाँ पे बनाया है, बहुत सारी सीट्स वगैरह जो है वो आपकी डाली है नए पार्लियामेंट में। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि नए पार्लियामेंट में लोकसभा और राज्यसभा के जो मेंबर्स हैं वो यहाँ पे आपके बढ़ा दिए गए हैं। रीजन बीइंग एटी फोर्थ Amendment ने 2001 में ये चीज बोली हुई थी कि लोकसभा और राज्यसभा की जो टोटल स्ट्रेंथ है वो 2026 तक नहीं बढ़नी है, ठीक है। तो लोकसभा राज्यसभा की जो मेंबर्स की स्ट्रेंथ है वो फिक्स्ड रहेगी, 2026 तक रहेगी, ठीक है। 2026 तक इसको स्ट्रेंथ को यहाँ पे चेंज नहीं किया जा सकता है, ठीक है। उसके बाद आ जाओ एटी सिक्स Amendment के ऊपर। एटी सिक्स Amendment भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि कौन से amendment से, आ, राइट टू एजुकेशन एक फंडामेंटल राइट आपका यहाँ पे बनाया गया था, ठीक है। तो आर्टिकल 21 ए में आपका राइट टू एजुकेशन एक फंडामेंटल राइट बना था एटी सिक्स Amendment से। इससे डीपीएसपी में भी चेंज किया गया था, यानी कि आर्टिकल 45 में भी चेंज किया गया था, और एक नई फंडामेंटल ड्यूटी भी आपकी ऐड की गई थी आर्टिकल 51 ए के अंदर में। तो ये जो फंडामेंटल राइट आपका दिया गया है ये किसके लिए है? 6 से 14 साल के जो बच्चे हैं आपके, ठीक है, उनके लिए यहाँ पे राइट टू, अ, एजुकेशन का जो है वो आपका प्रोविजन यहाँ पे लाया गया था।
इसके बाद we have ninety first amendment, जो कि इस साल आपका बिहार Judiciary में भी क्वेश्चन पूछा गया है कि प्राइम मिनिस्टर को मिला के जो बाकी के काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स हैं, यानी कि बाकी के केंद्रीय मंत्री हैं, उनकी स्ट्रेंथ कितनी होगी। तो प्रधानमंत्री और केंद्रीय काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स को मिला के जो टोटल स्ट्रेंथ होगी लोकसभा की, दैट इज मैक्सिमम 15%, उसके ऊपर नहीं हो सकती है, ठीक है। तो प्राइम मिनिस्टर और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की जो स्ट्रेंथ है, it will not exceed 15% of the total strength of the Lok Sabha. Ninety first के बाद आ जाओ नाइंटी सेकेंड Amendment के ऊपर। ये amendment बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, रीजन बीइंग कि एट्थ शेड्यूल, Constitution का एट्थ शेड्यूल जो कि लैंग्वेजेस के बारे में बात करता है, जिसमें हमको बताया गया है कि भारत की कितनी लैंग्वेजेस हैं, 22 ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं। तो वो 22 ऑफिशियल लैंग्वेजेस कैसे हुई, तो नाइंटी सेकेंड Amendment से हुई थी। तो बोडो, डोगरी, मैथिली और संथली, लास्ट फोर लैंग्वेजेस जो कि ऐड की गई थी Constitution में, जिससे ऑफिशियल लैंग्वेजेस का आंकड़ा कितना हो गया था, 22 लैंग्वेजेस का हो गया था। इसके बाद आते हैं नाइंटी सेवेंथ Amendment के ऊपर। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, लास्ट ईयर सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट भी आया है इसके ऊपर, जहां पे कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस दिया गया था कोऑपरेटिव सोसाइटीज को, number one. Number two, cooperative societies form करने का आपके पास राइट है, ये एक फंडामेंटल राइट भी बनाया गया था आर्टिकल 19 के अंदर में। इसके साथ साथ डीपीएसपी भी बनाया गया था कि भाई स्टेट जो है कोशिश करेगा कोऑपरेटिव सोसाइटीज के प्रमोशन को लेके, तो डीपीएसपी भी आपका ऐड किया गया था और पार्ट नाइन बी भी Constitution में ऐड किया गया था जो कि कोऑपरेटिव सोसाइटीज से डील करता है। तो नाइंटी सेवेंथ Amendment पूरा पूरा आपका जो है किससे डील करता है, कोऑपरेटिव सोसाइटीज से डील करता है। इसके बाद आ जाओ नाइंटी नाइन्थ Amendment, ये भी बहुत ज्यादा पूछा जाता है। नाइंटी नाइन्थ Amendment बेसिकली डील करता है किससे, एनजैक से, नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट्स कमीशन से। तो अभी जो हमारे पास सिस्टम है भारत में वो क्या है, कोलेजियम सिस्टम का है। कोलेजियम सिस्टम यानी कि सीजीआई के साथ साथ चार सीनियर मोस्ट जजेस जो है सुप्रीम कोर्ट के, वो मिलके क्या करते हैं, जजेस का अपॉइंटमेंट यहां पे करते हैं, ठीक है। लेकिन बीच में क्या हुआ था, एनजैक ला दिया गया था आपका, ठीक है। 2014 में ये एनजैक ले आए थे कि अब नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट्स कमीशन जो है जजेस का अपॉइंटमेंट यहां पे किया करेगा। लेकिन उसके बाद 2015 में सुप्रीम कोर्ट का केस आया और सुप्रीम कोर्ट ने एनजैक को क्या कर दिया, अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर दिया, ये बोलते हुए कि ये जो है बेसिक स्ट्रक्चर के अगेंस्ट जा रहा है। तो वापस we are back to what, collegium system ही जो है अब India में वापस से अपॉइंटमेंट करता है जजेस का। इसके बाद बात करते हैं रीसेंट अपॉइंटमेंट्स के बारे में, जो कि आपके amendments के बारे में, जो कि पांच हैं। तो जैसे कि आपका 100 नंबर का जो amendment है जो 2014 में यहाँ पे हुआ था, इसमें बेसिकली India ने, India के थ्रू यहाँ पे क्या किया गया था, कुछ टेरिटरीज जो है वो यहाँ पे बांग्लादेश को जो है वो ट्रांसफर की गई थी, ठीक है। तो कुछ टेरिटरीज India और बांग्लादेश के बीच में यहाँ पे ट्रांसफर की गई थी, ये आपका है हंड्रेड, हंड्रेड नंबर का अमेंडमेंट जो कि 2014 में हुआ है। हंड्रेड एंड फर्स्ट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जीएसटी इससे आपका लाया गया था, यानी इसके पहले जितने आपके इनडायरेक्ट टैक्सेस लगाए जाते थे उन सबको हटा के एक कॉमन टैक्स सरकार ने यहाँ पे ला दिया था, दैट इज दी जीएसटी यानी कि गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स, ठीक है। उसके बाद है हंड्रेड एंड सेकेंड अमेंडमेंट। अब ये देखो ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो अभी जैसे थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया कि national commission for SCs and national commission for STs बहुत पहले बन चुका था, लेकिन ओबीसीज के लिए कोई भी नेशनल कमीशन आपका नहीं बनाया गया था। तो हंड्रेड एंड सेकेंड अमेंडमेंट से एक नेशनल कमीशन एक और बनाया गया फॉर दी बैकवर्ड क्लासेस, ठीक है। तो आर्टिकल 338 बी के बाद, ठीक है, आर्टिकल नंबर 338, 338 ए, ये सारे जो हैं आपके ऐड किए गए थे। तो अब India में तीन नेशनल कमीशन आपके हो गए, national commission for SC separate है, नेशनल कमीशन फॉर एसटीज आपका सेपरेट है और नेशनल कमीशन फॉर ओबीसीज आपका सेपरेट है। That is what was done by hundred and second amendment. Hundred and third पे आ जाओ, ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आपका इसके ऊपर आया है। किससे डील करता है ये? इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन से डील करता है। तो सुप्रीम कोर्ट में इस चीज को चैलेंज ही इसलिए किया गया था कि अगर हम ईडब्ल्यूएस का 10% का रिजर्वेशन लेके आते हैं तो 50% की लिमिट जो कि इंदिरा साहनी केस में डिसाइड की गई थी वो यहाँ पे ब्रीच हो रही है, उसका यहाँ पे वायलेशन किया जा रहा है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया है, ईडब्ल्यूएस रिजर्वेशन को जो है वो अपहेल्ड किया है। तो आर्टिकल 16 में और आर्टिकल 15 में दो नए क्लॉजेस आपके ऐड किए गए थे, 15 क्लॉज 6 और 16 क्लॉज 6, जो कि ईडब्ल्यूएस रिजर्वेशन के बारे में बात करते हैं नौकरियों में और इसके साथ साथ आपके एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में। Then we have hundred and fourth amendment, जहां पे बेसिकली रिजर्वेशन की बात की गई है एससीज एंड एसटीज के लिए, कहां पे? लोकसभा में और स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज में अगले 10 साल तक, ठीक है। तो 2020 से यानी कि 2030 तक जो है आपकी एससीज और एसटीज के लिए सीट्स रिजर्व की जाएंगी लोकसभा में और स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में। इसके साथ साथ जब हम लोकसभा के बारे में पढ़ते थे तो लोकसभा में हमने क्या पढ़ा हुआ था, जो 545 मेंबर्स की स्ट्रेंथ है लोकसभा की, इसको जब हम बाइफर्केट करते थे, ठीक है, तो बाइफर्केट करके हमको क्या मिलता था कि दो सीट्स इसमें से एंग्लो इंडियंस की होती थी। वो एंग्लो इंडियंस कौन नॉमिनेट करता था? प्रेसिडेंट जो है India के, वो दो एंग्लो इंडियंस को नॉमिनेट करते थे। इस प्रोविजन को हटा दिया गया था बाय हंड्रेड एंड फोर्थ अमेंडमेंट, यानी कि अब प्रेसिडेंट एंग्लो इंडियंस को यहाँ पे नॉमिनेट नहीं करते हैं, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट चेंज आपका हुआ था बाय दी हंड्रेड एंड फोर्थ अमेंडमेंट। इसके बाद आ जाओ लास्ट अमेंडमेंट जो कि है आपका हंड्रेड एंड फिफ्थ अमेंडमेंट। अब देखो हंड्रेड एंड फिफ्थ अमेंडमेंट बेसिकली आपका क्या था कि अभी तक जो भी पूरी आपकी लिस्ट बनती थी कि कौन सी पर्टिकुलर कम्युनिटी या कास्ट आपकी बैकवर्ड क्लास मानी जाएगी कि नहीं मानी जाएगी, ये लिस्ट सिर्फ और सिर्फ कौन बनाते थे? प्रेसिडेंट बनाते थे, गवर्नर के साथ कंसल्ट करके। तो इसमें जो स्टेट्स के पास पावर थी वो यहाँ पे छीन ली गई थी।
आपने दो साल पहले पढ़ा होगा मराठा जजमेंट आया था, जो महाराष्ट्र में मराठा जजमेंट की मांग की जा रही थी, ये amendment उसी चीज से डील करता है, ठीक है। तो हंड्रेड एंड फिफ्थ Amendment में बेसिकली सरकार के पास यानी स्टेट गवर्नमेंट के पास भी ये पावर दी गई है कि आप भी अपना एक लिस्ट यहाँ पे बना सकते हो, आपके स्टेट में आपके हिसाब से कौन सी communities socially educationally backward class है यहाँ पे आप उनको यहाँ पे आइडेंटिफाई कर सकते हो। क्योंकि जो हंड्रेड एंड सेकेंड Amendment आपका आया था, यानी जो आपका national commission for backward classes बनाया गया था, उस हंड्रेड एंड सेकेंड Amendment की वजह से क्या हुआ था, स्टेट गवर्नमेंट्स की पावर्स को छीन लिया गया था कि वो यहाँ पे आइडेंटिफाई नहीं करेंगे कि कौन सी कम्युनिटी बैकवर्ड है कि नहीं है। तो हंड्रेड एंड सेकेंड Amendment के उस इफेक्ट को नलिफाई करने के लिए यहाँ पे हंड्रेड एंड फिफ्थ Amendment लाया गया था कि भाई यहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट्स भी क्या कर सकते हैं, अपनी अपनी एक लिस्ट बना सकते हैं, ठीक है। नाउ जब भी amendment के बारे में पढ़ रहे हो, जब भी amendment के बारे में पढ़ रहे हो, do not forget about Kesavananda Bharati case. कब आया था ये? 1973 में बेसिकली आपका आया था, जहां पे amendment के प्रोसीजर के बारे में ही बात की गई थी कि आर्टिकल 368 के अंदर में पार्लियामेंट के पास amendment करने की बहुत पावर्स हैं, वाइड पावर्स हैं, but at the same time जो बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रीन है Constitution का उसको चेंज नहीं किया जा सकता। उसको साइड में रख के पार्लियामेंट को जो बदलना है, जो अमेंड करना है, वो सब कुछ, सब कुछ वहां पे क्या कर सकते हैं, अमेंड कर सकते हैं, ठीक है। So guys that is all about the important amendments. मैंने सारे डिस्कस नहीं किए हैं, लाइक I said वही वही डिस्कस किए हैं जो एग्जाम्स में आपसे पूछे जाते हैं। और देखो किसी भी पर्टिकुलर amendment से बहुत सारी चीजें होती हैं, बहुत सारे चेंजेस लाए जाते हैं, बट सारे हमारे लिए एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं है। हमें सिर्फ वही चेंजेस आपके पढ़ने हैं जो कि एग्जाम्स में पूछे जाएंगे कि कौन से amendment से क्या चेंज आपका हुआ था, ठीक है। तो क्लास अच्छी लगी, मजा आया, was it fun, समझ में आया जो कुछ भी डिस्कस किया? Just quickly confirm in the chat box. Now guys अगर इसी तरीके से आप पढ़ना चाहते हैं, ठीक है, this is what we always try for, this is what we always try कि भाई जो जो चीजें आपसे एग्जाम से पूछी जा सकती हैं, आपके लिए एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से रेलेवेंट हैं, वो सब कुछ आपको पढ़ा दी जाए, कवर करवा दी जाए, ठीक है। तो अगर आप चाहें तो लाइव फाउंडेशन में आके इससे और बढ़िया तरीके से और अच्छे तरीके से पढ़ सकते हैं, ठीक है। बैच में एडमिशंस आपके अभी भी लिए जा रहे हैं। Twentieth June is the last date जब आप इस बैच के लिए एनरोल कर सकते हैं, बट ट्वेंटियथ जून को मत देखना, ये चीज देखना कि जितना आप डिले कर रहे हो उतनी लाइव क्लासेस आपकी यहाँ पे मिस हो रही हैं, क्योंकि कल से लाइव क्लासेस जो हैं वो आपकी यहाँ पे स्टार्ट हो चुकी हैं। ओके, तो अगर इनरोल आपको करना है तो ये रही हमारी वेबसाइट, यहाँ पे StudyIQ Judiciary की। आपको गूगल पे जाना है, StudyIQ Judiciary टाइप करना है। जैसे ही टाइप करोगे जो सबसे पहला टैब दिखेगा उस पर क्लिक करना और ये वेबसाइट इस तरीके से आपके सामने यहाँ पे ओपन हो जाएगी। एंड जो सबसे पहला कोर्स यहाँ पे आपको दिखेगा that is the live foundation batch only. अगर चाहिए तो मेरे टेलीग्राम चैनल पे भी आपको लिंक मिल जाएगा बैच का, आप वहां से भी इसको एक्सेस कर सकते हो, ठीक है। तो इसमें जो है आपको लाइव क्लासेस दी जा रही हैं, लाइव क्लासेस का देखो बेस्ट फायदा यही होता है कि अगर हम यूट्यूब पे पढ़ते हैं तो अभी यहाँ पे जो है आप मैसेज कर पा रहे हो, ठीक है, आप बोल के अपनी बातें जो है नहीं बता पा रहे हो, लेकिन लाइव क्लास में, लाइव बैच में आप कम्युनिकेट कर सकते हैं फैकल्टी से, आप अपने जो भी डाउट्स हैं बोल के फैकल्टी को बता सकते हो। प्लस डेली बेसिस पे जो आपकी दो लाइव क्लासेस होंगी उनके एमसीक्यू क्वेश्चंस, उनके hand written notes, lecture notes, क्योंकि प्रीलिम्स और मेंस के नोट्स अलग-अलग बनाए जाते हैं, तो दोनों के एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको अलग-अलग नोट्स यहाँ पे दिए जाएंगे। Plus mains answer writing, judgement answer writing, GK की क्लासेस, आप में से जो लोग यूपी, बिहार, उत्तराखंड टारगेट कर रहे हैं या एमपी टारगेट कर रहे हैं, तो आपके लिए सेपरेटली जीके की क्लासेस, करंट अफेयर्स की क्लासेस, जो दिल्ली राजस्थान टारगेट कर रहे हैं उनके लिए सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट्स, लीगल करंट अफेयर्स, ये सब कुछ आपको प्रोवाइड करवाया जाएगा। एंड द बेस्ट थिंग, आपको यहाँ पे मिलता है एक पर्सनल मेंटोर अपना, उनसे आपको एग्जाम की तैयारी करते टाइम जो भी दिक्कतें आ रही हैं, जो भी इशू आ रहा है, वो आप सब कुछ यहाँ पे डिस्कस कर सकते हैं। तो इनरोल अगर करना है तो वैसे तो कोर्स आपको फोर्टी थाउजेंड का दिखेगा, लेकिन फोर्टी थाउजेंड का है नहीं, ठीक है। यहाँ पे एक ऐड प्रोमो कोड ऑप्शन आपको दिखेगा, वहां पे जाना और मेरा डिस्काउंट कोड आपको लगाना है, दैट इज ए आर जे, यानी मेरे नाम के स्टार्टिंग के तीन अक्षर, ठीक है। एंड जैसे ही आप ये लगाओगे चौबीस हजार नौ सौ निन्यानवे में ये पूरा कोर्स यहाँ पे आपको मिल जाएगा अगले दो साल के लिए। दो साल के लिए क्यों है कि भाई एक साल में तो आपका पूरा सिलेबस यहाँ पे कंप्लीट करवाया जाएगा, लेकिन उसके बाद भी कोर्स का एक्सेस आपके पास रहेगा। तो जितनी लाइव क्लासेस आपकी हुई हैं आप उनको बाद में भी एक्सेस कर सकते हैं। तो मेरी मेंटोरिंग में, मेरी गाइडेंस में अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो आप ए आर जे कोड को यहाँ पे यूज करके एनरोल कर सकते हैं, ठीक है। पीडीएफ मैं रात तक शेयर कर दूंगी मेरे टेलीग्राम ग्रुप पे, ठीक है। From today I will be sharing most of the PDFs and, uh, most of the content that I am teaching here on YouTube. तो रात तक का वेट कर लो, ग्यारह बारह बजे तक आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा, ठीक है। इसके साथ साथ गाइज यहाँ पे वेबसाइट पे आपको StudyIQ Judiciary के और भी कोर्सेज दिख जाएंगे, जैसे कि महापैक का कोर्स है, ठीक है, जिसमें आपको सिक्सटीन स्टेट्स के रिकॉर्डेड लेक्चर्स मिलते हैं, अलग-अलग स्टेट के इंडिविजुअल कोर्सेज भी हैं यहाँ पे। अगर आप चाहो तो इनके लिए भी इनरोल कर सकते हो, बट इसमें आपको रिकॉर्डेड क्लासेस मिलती हैं, लाइव क्लासेस नहीं है, ये रिकॉर्डेड वाली क्लासेस हैं। प्लस जो लाइव के बाकी फीचर्स मैंने आपको बताए हैं, जैसे कि डेली एमसीक्यू प्रैक्टिस हो गई, हैंड रिटन नोट्स हो गए आपके, इसके साथ साथ मेंटोरशिप वगैरह हो गई, ये सब कुछ आपको यहाँ पे लाइव बैच में मिलेगा, रिकॉर्डेड में नहीं मिलेगा। बट अगेन इच्छा आपकी है, चॉइस आपकी है, आप जिस कोर्स के लिए इनरोल करना चाहते हैं आप कर सकते हैं, बट कोई सा भी कोर्स लो StudyIQ Judiciary का, यूज कोड ए आर जे ओनली, ताकि मैक्सिमम डिस्काउंट आपको यहाँ पे मिल सके, ठीक है। So guys that's all from my end in this particular session. Session अगर आपको अच्छा लगा है so don't forget to like it, don't forget to share it, and channel अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। So I will see you guys soon with another session. Till then take care, all the best for your preparation, bye bye.